Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग सिनोनिम का पार्ट 13 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। आई होप आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी रह गया है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हमारा डिसेप्टिव। देखिए, डिसेप्टिव का मतलब होता है to make somebody believe something that is not true, मतलब किसी को धोखा देना या फिर कोई ऐसी चीज़ जो धोखा देने वाली हो या फिर छलपूर्ण हो, उसे बोलते हैं डिसेप्टिव। ऑप्शंस पे आ जाते हैं। Option A is disagreeable. Disagreeable का मतलब हो जाएगा अनप्लीजेंट, मतलब अप्रिय या फिर ऐसी चीज़ जिस पे सभी की सहमति ना हो। ऑप्शन बी इज मिसलीडिंग, मतलब भ्रामक या फिर गुमराह करने वाला। ऑप्शन सी इज मिस्टेक, मतलब कोई भूल या गलती। And option D is debatable, मतलब विवाद योग्य। तो हमने विवाद योग्य, तो हमने यहाँ पे सभी ऑप्शंस जान लिए। और ये जो हमारा वर्ड है डिसेप्टिव, जिसका मतलब हो जाएगा भ्रामक, छलपूर्ण, गुमराह करने वाला, इसका सही सिनोनिम होगा ऑप्शन बी मिसलीडिंग, क्योंकि मिसलीडिंग का मतलब भी होता है गुमराह करने वाला या धोखा देने वाला। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा पाल्पेबल। पाल्पेबल का मतलब हो जाएगा that can be felt by the senses, मतलब जिसे इंद्रियों द्वारा महसूस किया जा सके, जो प्रत्यक्ष हो, जिसे छुआ जा सके, उसे कहेंगे पाल्पेबल। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is obvious. Obvious का मतलब हो जाएगा जो आसानी से दिखाई दे या समझ में आए, जो प्रत्यक्ष हो, जो स्पष्ट हो। Option B is immense. Immense का मतलब होगा वेरी बिग और ग्रेट, मतलब बहुत बड़ा, असीम या अपार। Option C is sufficient. Sufficient का मतलब होगा as much as is necessary, मतलब जितना आवश्यक हो उतना, न कम न ज़्यादा, जितने की ज़रूरत है उतना। Option D is hidden. Hidden मतलब केप्ट आउट ऑफ साइट, मतलब जो छुपा दिया गया हो। तो हमने सभी ऑप्शंस जाने और ये जो वर्ड है पाल्पेबल, विच मीन्स जो प्रत्यक्ष हो, that can be felt by the senses और माइंड, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ऑब्वियस।
मतलब जिसे महसूस किया जा सके, जिसे देखा जा सके, जिसे छुआ जा सके। आगे बढ़ते हैं। Next word is sauntering. Sauntering का मतलब हो जाता है बिना जल्दबाजी के घूमना फिरना, मतलब टहलना। जो जनरली होता है ना कि लोग रात को डिनर के बाद ऐसे ही टहलने जाते हैं, कहते हैं कि आज थोड़ा टहल के आते हैं, इसी को बोलते हैं सॉन्टरिंग। ऑप्शंस की तरफ आते हैं। ऑप्शन ए इज जॉगिंग। देखिए jogging is a activity of running at a steady और जेंटल पेस, मतलब धीमे धीमे दौड़ना, ये एक फॉर्म है एक्सरसाइज का, आप सभी जानते ही हैं जॉगिंग क्या होता है, मुझे इसे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। Option B is brisk walking, मतलब तेज़ी से चलना। ऑप्शन सी इज ट्रैवलिंग, मतलब यात्रा या सफ़र करना। And option D is strolling. Strolling का मतलब हो जाएगा वॉक इन अ स्लो और रिलैक्स्ड मैनर, मतलब धीरे धीरे चलना, टहलना। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और सॉन्टरिंग का सही सिनोनिम होगा ऑप्शन डी स्ट्रॉलिंग, मतलब टहलना, बिना जल्दबाजी के घूमना फिरना। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा पॉम्पस। देखिए पॉम्पस का मतलब होता है ऐसा पर्सन जिसकी अपनी नज़रों में बहुत ज़्यादा सेल्फ इम्पोर्टेंस हो, जो खुद को दूसरों से अधिक महत्वपूर्ण समझे, ऐसे व्यक्ति को हम बोलते हैं पॉम्पस। ऑप्शंस पे चलते हैं। Option A is grandiose. Grandiose का मतलब हो जाएगा बिगर और मोर कॉम्प्लिकेटेड देन नेसेसरी, मतलब अनावश्यक रूप से बड़ा या पेचीदा। ऐसा व्यक्ति जो भले कुछ हो ना, लेकिन वो खुद को बहुत ज़्यादा अहम समझता हो, जिसकी अपनी नज़रों में दूसरे लोगों के मुकाबले बहुत ज़्यादा अहमियत हो, उसी को बोलते हैं grandiose. Option B is polished, मतलब चमकदार। ऑप्शन सी इज मोडेस्ट, मतलब विनम्र, विनीत या फिर साधारण व्यक्ति जो अपने गुणों का बहुत ज़्यादा बखान ना करे। ऑप्शन डी इज स्किल्ड, मतलब निपुण, कुशल या दक्ष। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और ये जो वर्ड है पॉम्पस, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ग्रैंडियोस, मतलब ऐसा व्यक्ति जो अपनी नज़रों में बहुत ज़्यादा अहमियत रखता हो, उसी को बोलते हैं पॉम्पस या ग्रैंडियोस। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा पॉइग्नेंट। पॉइग्नेंट का मतलब हो जाएगा कॉजिंग सैडनेस और पिटी, मतलब करुणाजनक या फिर दुखद। ऑप्शंस पे आ जाते हैं। ऑप्शन ए इज शोई, मतलब दिखावटी। ऑप्शन बी इज सैड, मतलब फीलिंग सॉरो, दुखद। Option C is silly, silly मतलब फूलिश, बेवकूफ या फिर बेवकूफ़ी भरा। Option D is snobbish. Snobbish का मतलब हो जाएगा घमंड भरा, जो बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक हो उसे बोलेंगे स्नॉबिश। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और ये जो वर्ड है poignant, which means causing sadness और पिटी, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सैड। होप आपको ये सभी वर्ड्स क्लियर हैं।
तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.